सरुका चुनाव देश और समंधान बचाने का आखरी चुनाव है अतिक एहमत को उम्रकेद की सजा सुनाने वाले जज़ दिनेश चंदर शुकला की सुरक्षा बढ़ाई गई बढ़ा चीतों का कुणबा नामी बिया से आई मादा चीता सिया बनी माद चार बच्चों को दिया चनू नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम की वी और मैं हूँ आपके साथ नदेनी यादव वक्त हो चुका है उतरपतेश की बड़ी ख़वरों कारू करते हैं ख़वर के ओर निकाय चुनाव को लेकर यूपी भाजपा की बड़ी बैठक खत्म हो चुके है इस बैठक के बाद बीचेपी प्रदेश अध्धक्ष भूपेंद सिंग चौधरी ने प्रेस्वार्ता की है प्रेस्वार्ता में उन्होंने बैठक की सभी महतोपुर जानकारियां दी उन्होंने बताय कि बैठक में 45 पदाधिकारी और 66 अध्धक्ष मौजूद थे वहीं बैठक में पार्टी के कारेक्रम और अभ्यान पर चर्चा की गई साथी निकाय शुनाओं की रड़नीती पर भी मन्थन किया गया है अध्याओं की बैठक को अध्याओं की चर्चा हुए जो अध्यक्त जानकारी पर्टी की परणिकार आपको देंगा यूबी में एक बार फिर से चुनाओं का एलान हुआ है रामपूर की स्वार और मरजापूर की चानबे सीट पर दस मई को उपचुनाओं होंगे स्वार सीट से सपा के टिकर पर पिषली बार अभदुल्ला आज़़्यम चुनाओं जीते थे लेकिन इसी साल उनके वधाय के निरस्त हो गई है जिसके बाद से ये सीट खाली हो गई है वहें मरजापूर की 96 सीट से वधाय के राहूल कॉल चुनाओं जीते थे लेकिन उनके नधन के बाद ये सीट खाली हो गई है हमेरपूर में एक दिवसी दौरे पर आये डेप्टी सियम रजेस पाथक ने मौदहां CSC अस्पताल का ओचक नरक्षड किया CSC का नरक्षड करने के साथ ही उन्होंने आयुश्मान कार्ट काउंटर पर जाकर जाय जा लिया साथ ही BJP कार्याले में पहुँचकर कारेकरताओं से मुलाकात भी की नरक्षड के दौरान डेप्टी सियम रजेस पाथक ने कहा कि केंद्र और प्रदेश की योशनाओं को ब्युंदेल खंड में धरातल पर लाना ही उनका उद्देश्य है फरिदाबाद में आसामाजिक तत्वो ने बाबा साहब भीमराव अम्बेटकर की मुर्ती को बूरी तरी से छते ग्रस्त कर दिया है वहीं जब ग्रामिडों ने उठकर छते ग्रस्त मुर्ती को देखा तो उसकी सूचना पुलिस को दी गई जिसके बाद ये खबरगाव में फैल गई वहीं ग्रामिडों ने बाबा साहब भीमराव अम्बेटकर की मुर्ती तोड़े जाने पर नाराज की जताई है ग्रामिडों के बढ़ते रोश को देखने के बाद पुलिस के आलादिकारीओं ने ग्रामिडों को जल्धी प्रशासन की तरफ से नई मूर्ती लगाने का आश्वासन देकर शान्त कराया लेकिन ग्रामिडों ने मांग की है कि 14 अप्रे से पहले बाबा साहब की मूर्ती को लगा दिया जाए यहां के देखे हैं जो भी अब शिकायत देंगे उस पर कारवाई करेंगे रात के समय किसी ने वार्ण करिये वो गलब करी है और हमेश्ची अफ्सोस है और जाद है जो भी काम कर रहा है आमने सामने आंके करे तब तो मले आए लिए ती बाबा साब की मूर्ती खंडित किया ग कि पहले तो मैं सबसे यह करूंगा मेरे जितने प्यारे भाई है वही चीज देखी रही है कि खिया हॉआ हैॉआ रात को कितने वजे उ यहुद यह सब्सक्राद shorts पूरा आया हुआ हुआ है उसकी इंक्वारी करेगा मेरी सबीसे यही प्रातर है हैं कि तो हमारी नई मूर्टी लगाई जाए 14 अपरेल से पहले पहले और उनको ग्रबदार किया जाए जिसलिए यह हासा किया है अमरोहा के नौगावा सादा थानशित के गाँ उस्मापूर के रहने वाले मुसलिम युवक अजहर अबास नकवी मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ के फैन है दर असल युवक ने कलिक्टेट में मुसलिम केमिनुटी के लोगों पर आरोप लगाया है उन्होंने कहा कि वो युगी आदितनाथ के काम को लेकर वीडियो बनाते हैं और उसको सोचल मीडिया पर वारिल करते हैं जिसके चलते हैं उनकी मुसलिम केमिनुटी के लोग उनका विरोध कर रहे हैं और उनको रामायड पढ़ने के और हिंदु धर्म अपनाने की धमकी भी देते हैं वहीं दिल से वो मुख्यमंत्री उग्यादितनाथ को लाई करते हैं मामला यह है कि मैं जो है के नामे योगी दित्तिनाज जी का फैन हूँ और उनके कामों के बारे में मैं बताते रहता हूं उन्होंने किस तरीके से काम करें हैं सारा भ्रष्ट चार उत्तर पिर्देश तो उन्होंने खतम कर दिया आज आप उत्तर पिर्देश में पूरे भारत में देख लिजिए कि एक भी गुंड़ा नहीं है उत्तर पिर्देश में अगर हमारी एक लाक की चीद eight लिसाड़ा है होगी यह एक खड़ हैं तो कुई टच करिने वाला नहीं है सारी मुख्यामंतरी घृ central हो आने वाले समय में फुल सपोर्ट कर रहा हूं योगी अदित्याजी को उत्तर प्रिदेश का मुख्या मंतरी देखना चाहता हूं और कि नामें बिर्धान मंतरी हमारी निरेंदर मौधी को देखना चाहता हूं भारत में और मुझे इनके इन दोनों का कामों से बहुत बहुत और ये सबसे बड़ी अकाम कर रहा है उत्तर प्रिदेश का अरिफ के बाद अब सुल्तानपुर में सारस पालना अफ्रोश को महंगा पड़ गया है बताया जारा कि वीती रात अफ्रोश के घर वन विभाग की टीम पहुंची और सारस को कबजे में लिया जा सारस को ले जाने के बाद अफ्रोश बेहत निराश है वही जुलाव वनाधिकारी की माने तो राज के पक्षी के पालने के आरोप में अफ्रोश बर सुसंगत धाराओं में कारिवाई की जा रही है महीं सारस को वर्विभाग कार्याले में रखा गया है और सारस पूरी तरेके से स्वस्त्व है अलाधिकारियों को सुछना दी गई है यह कल सुछना प्राप थुए दिन में कि लंगवा तैसल के मप्रगत कराम सतैना में इसी ने एक सारस रखा हुआ है तो जैसा कि होता है सुछना मिलते ही हम अपनी टीम को बेशते हैं और चुकि एवन जीव प्रक्रणखा इसले इसको अते अंद गंभियता से लेते हुए हमने अपने उपरप्रवागी मना दिकारी थे श्रीडी के सी और चेत्री मना दिकारी लंहुआ मुए मुहमाद इबराह इसको कोई व्यक्ति पाल नहीं सकता बिना प्रविशन के तो एक हवायत का रखा इसलिए उनके विरुद्ध सुशंगत धाराओं में हमने अपना जो गद्मा होता है वो दर्च किया है और उसी समय उस सारस को हमारी टीम अपनी अभिरिक्षा में ले करके शकुशल सुल्ता पर प्रभागी परसर मिले आई है मेरा नाम है अफ्रोज खान सुल्तान बुकर रहने वाला हूं नंसम साड़ीच-पांच महिने चे महिनी के करीब सारस मुझे मिला जो मूर्गी के बच्चे की तरह था पता चल पाता था कि बच्चा है कि सारस का मूर्गी का तब से मारे भ अधर वाले उसे बहुत अच्छी सरी जब खाना नहीं खाता तो तो हम लोग उसको अपने उसकी टोट खोल के उसे खाना खिलाते थे और धीरे दीरे चल रहा था फिर अचानक आरिफ वाला मामला हुआ तब पता चला कि इस्टेट पच्छी है इसकी कुछ कानून और नियम कि इतनी सेवा मैं कर सकता हूं सायद कोई नहीं कर सकता कि हम सुबह आलू एक किलो आलू और एक किलो आटा उसके लिए बना के रखते थे जव अलग से हर 15-20 मिन में पान इसको चाहिए सब चीज उसके लिए मैंने एक अपनी माता जी हमारी हैं बहुत अच्छा उसको रखत के प्राड़ी उद्यान में कॉरिंटाइन किर दिया गया है चुडियाघर प्रशासन और चिकिस्को के अथक प्रयास के बाद तीनों स्वस्त और अफसास से मुक्त हो गया जिसके बाद तीनों को प्राड़ी उद्यान में बने जंगल सफारी में मुक्त कर दिया गया जनव सुने काणपूरी में एक हैमालय वेललूच्छ allora कब्रिस्टान से एक वेरेसियन वेलूच जी निशार पीमारी हिश्र श्रूर करकिया घ् Before रोग Common Geo अ पर और अन्तता वो बिल्कुल दुरुस्त हो गया प्राकृत रूप से जीने हेतु सक्षम हो गया उनको आज जो है नौ बजे के आसपास प्राता काल जो है कानपुर प्राइव द्यान के जंगल सफारी में अमुक्त कर दिया गया है और वह अपने प्राकृत वास जहां है वहाँ चले जाएंगे काजयाबाद के थाना मंसूरी छेत्र के मांगूर मशली का पालन बड़े इस्तर पर फल फुल रहा है बताया जा रहा है कि पहले तो लोग अपने खेतों से पांच से आठ फिट मीटी उठवा कर खनन करवाते हैं फिर खेतों की मीटी बेच कर मोटी रकम वस जन्म देती है साथ ही इनकी वज़े से पर्यावरण को भी भारी नुक्सान होता है इसी कारण राष्ट हरित प्रादीकरण ने इसको पूरे भारत में बैंड किया हुआ है लखनो प्यागराश मार्क पर इस्थित नाले में अग्यात युवक का शौम मिलने से अस्थानी लोगों में हड़कम बच गया बतादे कि मील एरिया थाना शेत्र के अंत्रगत रतापूर चौराहे के पास इस्थित नाले में एक अग्यात युवक का शौम मिला है जिसके बाद एस्थानी लोगों की सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक के शव को नाले से निकलवा कर पोस्ट माटम के लिए भेजा है बता दे कि मृतक युवक की अभी तक कोई शुनाक्त नहीं हो पाई वही पुलिस युवक के शव की शुनाक्त कराने के लिए सोचल मीडिया पर सहारा ले रही है अलिगर्मी बकायदारों के खिलाफ विद्यूत विभाग के द्वारा बड़ा अभियान चलाया जा रहा है साथी विभाग के आदेश का पालन न करने वालों के खिलाफ कारेवाही की बात कही गई है विभागे युजनाओं और कैम्प का जाजा लेने पहुँचे एगलास एक्सियन घंश्याम कुमान ने बताया कि अब आज विभागे जो मार्च क्रोजिंग है उसमें हमारा राज़ोसुली बोरीच हिद्री सबसे कम है तो आज यहां पर कैम लगाया गया है पूरी टीम राज़ोसुली की लगाई गीए और राज़ोसुली में लोगों सर रोज किया जा रहा है बोलंद शेहर के शिकारपूर में सराइपुरानी अनाश मंडी से स्वक्ष सर्वेच्षड अभ्यान के अतरगत मशाल यात्रा निकाली गए जिसमें स्वक्षड शिकारपूर ने हरी जन्डी दिखा कर रैली को रवानक किया बता दे कि ये रैली सराइप से शुरू होकर नगर पालिका परशद शिकारपूर में संपन हुए रैली के माध्यम से नगर के जन्ता को साफ सफाई के प्रती जागरूख किया गया महिलाओं को साफ सफाई अपने क्रतब्यों के प्रती भी जागरूख किया गया है देखिए आठ मार्च को अंतराष्टी महिला दिवस्त्रा और हमारे नगर विकाश मंत्री दिगारूख कि इसी दौरान जो है सभी को मोटिवेट करके अवैर करके नागरिकों को और प्रमचारियों को कि साफ सुत्रा नगर रहे साफ सुत्रा वाड रहे जिससे जो है जो ब पिवालियां समाप्त हो जाए लोगों को अवेर करके गीला और पुड़ा और अलग-अलग ठेकने का उनको मोटिवेशन किया जाए जिससे जो है नगर मिकायों की जो समस्या रती है गीले पुड़े और सुखे पुड़े को दोनों अलग-अलग हो करके इसका दिस्तारण मनावटा पुल पर कार सवार चार बदमाशों ने गाड़ी लूट लिया था इसके साथ दो हजार की नगदी भी लूटी गई थी आरोप है कि थाने में बदमाशों से मिली भगत के चलते ततकालीन हसनपूर कोत्वाली के इंस्पेक्टर राम पाल भाटी ने रिपोर्ट द खिलाफ मुकदमार दर्ज किया गया है जिसके आधार पर माने नैले द्वारा एक मुकदमा अमानत में खैनत 406 का पंजिकत करने का अधेस थाना असनपूर को दिया गया जिसमें ततकालीन तीन सच्चो और उस समय के दो सीयों और पुलिस करने और पुलिक के आदमियों के खिलाफ मुकदमा पंजिकत करने का अधेस दिया जिसमें अमानत में खैनत का मुकदमा पंजिकत किया गया है वो प्रक्रण 2014 असन 2014 का है जिसमें सभी तत्रियों के अधार पर इसका निस्पक्शन इस्टान किया जाए अभी के लिए उतरदेश की खबरों में बस अतना ही देशनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे प्राइम टीवी